हिलो दोस्तों अज़ जो मैं वीडियो में डिसस करने वाला हूँ रेलेक्टी टू बिजनस साइकल फेस से है इसके पहले एक वीडियो बनाया जहां पर मैंने बिजनस साइकल क्या होता है भीडियो । अगर आपको तौपिक का नोट सी है तो लिंक डिस्क्रिम्स में डाल जूँगा तो आप देख लीजेगा मेरे वेबसाइट पर जो आपको पढ़ने में काफी आसानी होगा ठीक है समझने के लिए भी के अंदर अपसेंट और उनक बोलते हैं अगर इसको समझना है तो आप एक चीज पूरे जितना एक्स्प्लेशन रहेगा समय कॉमन चीज रहेगा इंवश्मेंट ठीक है अब युम्हीं की बता रहा हूँ क्योंकि यह चीज समझना आपके लिए बहुत जरूरी है इंवेश्मेंट मतलब होता है जैसे अगर कोई एक बिजनेस में बिजनेस में क्या कर रहे है वो क्या होगा implement इंक्रीज होगा現在 business कि इंक्रीज होता है तो इसके लिए आपको लेवर चाहिए बिजनेस के लिए किया चाहिए लेबर चाहिए और जब तो लेबर क्या होगा, increase होगा, implement, मतलब लेबर जब increase होगा, तो क्या होगा, output, output भी क्या हो जाएगा, increase होगा, so output भी क्या होगा, increase होगा, मतलब investment increase होगा, तो investment leads to increase in employment, and employment leads to increase in output, and जब output increase होगा, तो भाई, output sell भी तो होगा, so इसके वज़े से level of income भी क्या हो जाएगा, increase हो चाइकल है यह कि ऐक्नामिक एक्टीविटीस है कि एक। मतलब इन्वेस्मेंट वड़ा आ तो इन्वेस्मेंट वढ़ने की वजह से हमारे आलिशन जैना आद उसके Dopod Scotland Municipal सुदधेूर अब यह तliestना वहान थो मतलब सवह कीजों कैसे होता है यह वर इंकम शुआरा और यही income क्या होगा मैं एक labor employment हुँ तो लोगों का मतलब जब income increase हो मतलब सभी लोगों का income बढ़ेगा सभी लोगों का जैसे employment करा तो उसका कुछ न कुछ income मिलेगा जब income increase होगा तो इसका consumption भी क्या होगा increase होगा ठीक है पर-person का consumption मतलब overall consumption और जब यह पर consumptions overall increase होगा तो हमारे देश का GDP हो भी क्या हो जाएगा increase होगा that is gross domestic product इसलिए क्योंकि यह चीज़ को समझना है GDP मतलब gross domestic product लेकिन यह gross domestic product क्या होता है कि हमारे देश में जितने भी goods and services जो output total produce किये जाते हैं उसका market value कितना है उसको हम क्या बोलेंगे GDP को बोलेंगे ठीक है और यह GDP हमारा किसको बड़िपेंड होता है domestic consumption इंडियन economy जो है domestic consumption को बड़िपेंड ठीक है अब अगर हमारे देश में consumption increase होगा तो हमारी GDP का होगे automatic क्या होगे increase होगा और फिर जब यह consumption होगा फिर वापस से वही पैसा rotate होके bank के तुरो क्या होगा वापस से वह investment होगा और एक cycle है क्या होता है यह चलता रहता ठीक है अब यह चीज़ समझे होती है इसी चीज़ को हम क्या बोलते है business cycle मतलब होता है ups and down और fluctuation in the economic activities investment, employment, output, income, consumptions, GDP यह जब change होता है इसी चीज़ को हम क्या बोलते है cycle बोलते है और यह क्या होता है एक time being के हिसाब से क्या होता है time के हिसाब से कम ज़्यादा होते रहता है और लेकिन इसका कोई fixed period नहीं होता है इतने time के बाद होगा तो आपको समझना आ गया यह है business cycle यह है economic activities related ठीक है अब हमको क्या करना इसको explain करना है faces के बारे में मतलब economy में different faces है एक faces होता है बहुत level तक downfall हो गया है इंविस्मेंट, employment, output, income, GDP सब क्या हो गया decrease हो गया इसके बाद अगर यह point हम बाद मेंbusiness कर लेंगे थे सुपर्टि के बारे मेंだから prosperity एक सब्रेटिो हो टा है एक ऐसा time होता है जहाँ पर यह सारी economic activities के अंदर का होना increase होना उसी को हम क्या बोलते prosperity prosperity कैसा level जहां पर business में और economy में क्या होता है economic activities के अंदर increase होना मतला देखो यहाँ पर मैंने लिखा है prosperity का ऐसा period होता है जहाँ पर increase होता है क्या increase होता है? output as I said output बढ़ेगा तो employment automatically increase होगा और employment बढ़ेगा तो income भी क्या होगा increase होगा और जब income increase होगा तो हमारे दिसका consumption भी increase होगा consumption increase होता है prices भी level होगी क्या होता है increase होता है इससे क्या होती हमारी economy का growth होता है हमारा country का GDP भी क्या होता है increase होता है यह एक ऐसा level है जहाँ पर क्या करता है economy का एक अच्छा period बोल सकते good trade as per the keynes theory as per the keynes definition कि यह period prosperity good trade होता है जहाँ पर जह है सारे economic activities क्या होती 加 depuis increase होती है यहाँ पर मैंने यह भी लिखा जैसले money supply का भी increase होजाना economy transactions होता हो भी increase हो जाना bank credit जह वो भी क्या होता है increase हो जाता है bank credit increase होना मतलब transactions जढ़ा होना transactions जब बड़े होंगे investment भी क्या होता है increase होना सो यहीं चीज़ें क्या होती प्रॉस्पेरिटी में होती है, understood, what is prosperity, prosperity एक ऐसा period है, जहां पर economic activities के जो होते है, वो क्या होता है, increase होता है, that means increase in output, investment, income level, यह सारी चीज़ें क्या होती, prosperity, understood, what is prosperity, समझ में आगे क्या है prosperity, अब प्रॉस्पेरिटी होने के बाद क्या होता है, peak, peak प पहुचना मतलग यह होता है, कि यहां पर economic activities जो है, output level इदम high पर हो, से ज़्यादा प्रॉड्यूस नहीं कर सकता है, मतलग जितना भी हमने पूरा use किया है, investment हो सारी चीज़ें, employment, सभी लोग employed है, ठीक है, investment भी बहुत जादा है, उस level पर जो production होगा, वो सबसे ज़्यादा ह और यह prosperity, लेकिन उसके बाद वो peak पहुच जाएगा, लेकिन उससे ज़्यादा गर हमको produce करना तो possible नहीं है, तो वहां से क्या आता वापस से, यह एक ऐसा peak period है, जहां पर एक denote करता है, कि वहां से सारी चीज़ें क्या होगी, downfall होगी, मतलग जिरे-दिरे कम होगी, जैसे कम होता है, उसी period को हम क्या बोलता है, recession बोलता है, recession एक ऐसा period है, जहां पर इसका opposite समझी कि downfall होना, किसके अंदर economic activities के अंदर जैसा output कम होना, investment कम होना, unemployment level दीरे-दीरे क्या होना, बढ़ना, increase होना, so यह recession एक परेड होता है, समझे, इसका क्या है opposite है, समझ में आगे, what is recession, recession एक एसा period जहां पर, जो growth rate हो क्या, दीरे-दीरे क्या हो रहा, slowly कम होते जारा है, मतलब, जो है, economic activities कम हो रहा है, employment कम हो रहा है, investment कम हो रहा है, bank credit हो भी क्या हो रहा है, transactions हो भी क्या हो रहा है, दीरे-दीरे कम हो रहा है, so यह level पर क्या आ जाता है, कि यह level पर expansion रहता है, हमने introduction में क्या वाला जो क्या होता है यह प्रेशन अब कि रहें में क्या होता है और देप्रेशन में क्या होता है पूरी तरीके थे एक साइकल है जहां पर का होता है पूरा जो कास्ट के अंदर अगर देखो के फैक्टर प्राइजिंग मतलब जो लेबर्स के जो वेज़ेस है जो इंट्रेस रेट होना वो सारी चीज़ों के अंदर क्या होना डाउन पॉल होना तैपिटल उसका इंट्रेस्ट जो वो भी अगर अगर आपको पूरा समझ में आदा है कि इसको कितना एक्स्प्लेइन करना है बट समझने के लिए जो मैं बोला है आपको आप समझे कि हां रिसेशन मतलब होता है जहां पर इकनामिक एक्टुइटिस का डाउन फॉल अब एकनामिक एक्टूइटिस में क्या आता है इंप्ट्रेइबर एक्टूइबर विजिस वो भी कम हो जाना तो यह एट प्रियिट कैसा प्रस्परेडी से recession है, recession से क्या है, depression है depression से क्या है, throw up है और ये period एक प्रोफ, एक ऐसा period है जहाँ पे सारी चीज़न जाते हैं, डाउन फॉल हो जाते ठीक है और एक period ऐसे denote करता है कि अब इससे ज़्यादा economy low नहीं जाएगा इसके बाद क्या होगा, दिरे-दिरे इंकरीज होगा, मतलब वो recovery sector आएगा तो recovery sectors में क्या होता है कि एक positive sign होता है economy में, जहाँ पर investment का होता है, दिरे-दिरे increase होता है, investment जब increase होता है, मतलब bank का जो investment है जो credit है, transactions हो भी increase होता है, और उसी के तरह दिरे-दिरे क्या होता है, वो cost increase नहीं होता है क्या होता है दिरे दिरे इंक्रीज होता है तो ये जो है प्रस्परीटी मतलब यह पिक पर जाएगा फिर दोंफ अन ये एक साइकल है जो इंकृस होता है यह पिरेड को हम expansion बोलेंगे इसको contraction बोलते हैं expansion जब economic activities इद्दम high level पे जाना increase उने contraction में क्या होता है downfall होता है जहां पे फुरी economic downfall होती है फिर वापस से recovery लेता है तो ये जो fourth वाला point है it is recovery तो recovery sectors में क्या करना ये increase होना देरे-जेरे का करना जो economy recover करती है अगर आप जैसे अभी अगर करन्ट सुच्वेशन के साथ से देखेंगे तो जो सबी पूरे वर्ल्ड की एकॉनमी में जो है वह देरे-देरे क्या कर रहे हैं रिसेशन में जा रहे हैं ठीक है रिसेशन आच उका मतलब समझेगे देरे-देरे फिर एक साल तक यह लेवल पर फ आपको पूरा अच्छे समझ में आ गए रहेगा कि बिजने साइकल के फेसेशन क्या होता है अगर आपको कुछ भी मतलब बाउट है इसके इस टॉपिक के अंदर तो आप कमेंड करो वापस से मैं क्या करूँगा उस टॉपिक के बारे में डिसेश कर लूँगा तो मैंने च होता है अगर आपको इकनामिक लाइंग्वेज में इस चीज़ को समझाओ मतलत सभी लोगों को इंप्लाइट कर दिया अगर जितने लेबर ते सब को काम पर लगा दिया जितना इन्वेश्म पर सब डाल दिया वो लेवल पर जितना आउटपुड होगा उतना ही क्या होगा मागजिमम होगा उससे जदा हम पोडिज नहीं कर सकते उसके बाद को होगा अगर हम उसको ज्यादा इस करेंगे तो धिरे धिरे डाउनफल होता है जिसा आपने पढ़ा रहेगा रिटर्ण की स्केल करके होता है एकनॉमिक में इकला है तो आई होप कि आपको सारी सीजिने में समझ में आया गिरेगी आपको कुछ भी सजेशन है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं या इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हो वहाँ पर आपने सजेशन दे सकते हैं और पूरा वीडियो देखने के लिए थैंकि सुमझ लाइस फॉचिम